Vande Matram दोस्तों, Vakshi के Smridh Bharat मिशन के अंतर्गत मैं वरुण कुमार आपका हार्दिक अभिनंदन करता हूँ। ये घी देख रहे हो आप, ब्रांड वैसे दिखाना नहीं चाहिए, चलो कोई बात नहीं, अभी रिसर्च के अंतर्गत है ये, लेकिन फिर भी लगा चलो आपको बताऊं चीज़ों के बारे में। ये घी है जो अभी नया हमारे पास में आया है। सवाल ये उठता है, इतनी भयंकर ठंड है इस समय पे दिल्ली के अंदर, मतलब मेरे ख्याल से तीन चार डिग्री टेम्परेचर पहुंच गया होगा बड़े आराम से। इतनी भयंकर ठंड में इस समय भारत में कोई दूसरा घी नहीं है जो जमा ना हो, लेकिन ये नहीं जमा, ये घी अभी तक नहीं जमा है। तो ये जो घी नहीं जमा है इसके ऊपर हमें बेनिफिशरीज तो क्या पूछते हैं, ये तो हमारा ही ध्यान चला गया इसके अंदर, क्योंकि घर में भी खाए जा रहे हैं। तो हमारी खुद की माता जी ने ही कहा कि भैया ये घी जम क्यों नहीं रहा इतनी सर्दी में, इसकी जांच पड़ताल करो, लगता है नकली है। तो जब हमारी खुद की माता जी ने जब ये चीज़ बताई, अब मैं थोड़ा सा फ़र्क बता रहा हूँ काम करने की प्रणाली में क्या फ़र्क होता है। आपके घर में अगर ऐसी चीज़ पहुँचेगी, आप एक मिनट में कहेंगे अरे इतनी सर्दी के अंदर घी नहीं जमा, नकली घी होगा, तो इसको साइड में कर दो, क्योंकि नॉर्मल व्यक्ति के पास इतना समय नहीं होता चीज़ों का शोध करने के लिए। लेकिन हम तो किसी के लिए इस तरह नहीं कर सकते, क्योंकि अगर ये प्रोजेक्ट हमें गलत चीज़ देते हुए पकड़ा गया तो खाली यही प्रोडक्ट जो है वो नहीं गलत होगा, फिर सारे प्रोडक्ट्स गलत होंगे, सारे प्रोडक्ट्स बैन होंगे। हमारा निर्णय लेने का तरीका ये होता है। अब इसके ऊपर अभी तक की रिसर्च क्या हुई है वो मैं आपको बताना चाहता हूँ, और आगे की रिसर्च जो है वो भी लैब टेस्टिंग की जब रिपोर्ट्स आएंगी तब पता चलेगी। आपको एक प्रणाली का पता चलेगा कि Vakshi के पास में अगर कोई चीज़ कंसर्न की आती है और आप हमें बताते हैं, हो सकता है आपको लगे कि भैया हमने रिपोर्ट करा था लेकिन वो चीज़ अभी तक बैन क्यों नहीं हुई Vakshi पे। इसका मतलब ये है कि वो अंडर कंसिडरेशन चल रही है, उसके ऊपर कोई ना कोई रिसर्च चल रही है, कोई ना कोई चीज़ की जांच चल रही है। तो पहली चीज़ क्या है, जिस प्रोड्यूसर ने इसको दिया है उसके बैकग्राउंड को चेक किया जाता है। जिस जगह से ये आ रहा है उसका बैकग्राउंड बहुत अच्छा है। उनके पास से हमारे पास में सात प्रोडक्ट्स आते हैं, जिसमें से तीन प्रोडक्ट्स जो हैं वो अपना जो पोटेंशियल है वो दिखाने में कामयाब हो चुके हैं। एक गोमे मरहम क्रीम आती है हमारे पास में, क्रीम आती है, उसकी खास बात यह है कि बिना किसी केमिकल के, बिना किसी चीज़ के अगर तीन दिन चार दिन लगाया जाए तो किसी भी प्रकार की खारिश, दाद, खुजली जो होती है उसको कंट्रोल करने में कामयाब हो जाती है। तो जो व्यक्ति इतनी अच्छी क्रीम बना सकता है वो घी नकली देने की कोशिश थोड़ी करेगा। ये पहली चीज़ है जिसके ऊपर हमारा ध्यान जाता है। बैकग्राउंड चेक करते हैं, जिस जगह से आ रहा है वो गौशाला के अंदर गौपालक एक रेप्यूटेड गौपालक है या ऐसे ही कोई व्यक्ति है जिसने दे दिया। तो इसीलिए हम बताते हैं कि किसी एक गौपालक की चेकिंग के लिए छः महीने का समय लगता है, जिसके अंदर हम पूरे बैकग्राउंड को चेक करते हैं। तो पहली चीज़ ये टिक हो गई, पास हो गई। दूसरी चीज़ क्या होती है, घी की चेकिंग करनी है तो घी के जो एक्सपर्ट्स हैं, जो लोग देसी गाय का घी बचपन से खा रही हैं, उन लोगों को यहाँ बुलाया गया। उनमें से एक एक्सपर्ट को खिलाया गया, तो उस एक्सपर्ट ने, जाहिर सी बात है देखने में लग रहा है, तो उसने भी आते ही सबसे पहले पूछा अरे इतनी सर्दी में ये जमा क्यों नहीं भाई, क्योंकि उसके जीवन में भी वो पहली बार एक ऐसा घी दिख रहा था जो सर्दी के अंदर जम नहीं रहा। तो जैसे अब उसके दिमाग में हल्की सी चीज़ होगी, उसको लगा कि यार नहीं यार ये ओरिजिनल नहीं हो सकता जो जमा नहीं है अभी, तो उसने खाया, तो उसने कहा यार देख हंड्रेड परसेंट मेरे को देसी गाय, देसी गाय के घी की फ्रेगरेंस और टेस्ट तो समझ में आ रहा है, लेकिन हंड्रेड परसेंट मुझे देसी गाय का घी नहीं लग रहा, मुझे लग रहा है इसमें कोई तेल तूल मिलाया गया होगा हल्का। ये उनकी रिपोर्ट थी। लेकिन अगर कोई तेल मिलाया गया होता तो उस तेल की भी तो हल्की फ्रेगरेंस या टेस्ट आता, तो वो चीज़ नहीं समझ में आई। दूसरे गौपालक को पिलाया गया, दूसरा गौपालक जो था उसको जब कराया गया उसने गारंटी ली कि सर हंड्रेड परसेंट प्योर घी है, मैं आपसे वो चैलेंज करता हूँ, कहीं मर्जी आप इसको चेक करा लेना, मैं टेस्ट से पकड़ लेता हूँ, टेस्ट से मैंने पकड़ लिया, घी बिल्कुल ओरिजिनल है। तो दूसरे वाला जो फैक्टर था उसके अंदर क्या हुआ, फिफ्टी फिफ्टी हो गया चांस। अगर दोनों बोल देते कि मिलावट है, चांस है, तो इसको कंसिडरेशन में लेके और काम किया जाता। अब तीसरी चीज़ गई हुई है ये टेस्टिंग के अंदर। अब जब टेस्टिंग के अंदर जाएगा तो वहाँ पे जाके अभी तक की जो हमारी लैब टेस्ट रिपोर्ट के अंदर जिस चीज़ की हम जांच करने में कामयाब होते हैं वो होता है फैटी एसिड कंटेंट। अब ये क्या चीज़ होती है, देखो लैब के अंदर, ये जब लैब की हमारी वीडियो आएगी तब भी वो लैब के डायरेक्टर भी आपको समझाएंगे। पाम ऑयल, सनफ्लावर ऑयल, ये जो घी के जो फैट फैटी एसिड कंटेंट होता है ये अलग अलग होते हैं, मोनोसैचुरेटेड फैट, पॉलीअनसैचुरेटेड फैट। अच्छा, इनके अंदर चेन का भी डिफरेंस होता है, जैसे पाम ऑयल होगा तो उसकी फैटी एसिड का जो चेन होगी वो अलग होगी। तो हम कोशिश कर रहे हैं लैब के अंदर इन फैटी एसिड चेन चेन के ऊपर जो अभी रिसर्च कर रहे हैं कि हर एक ऑयल की हमें अगर चेन पता चल जाए कि इसके अंदर एग्जैक्टली कितने की चेन होती है, तो फिर कल को अगर हम टेस्टिंग करने में, जिस तरह हम लोग इनोवेशन कर रहे हैं, Vakshi इनोवेशन कर रही है, वैसे जो लैब टेस्ट वाले हैं उनको भी तो इनोवेशन की ज़रूरत है। तो ये बहुत बार आपके मन में सवाल आता होगा, सर ओपल टेस्ट लैब ही आपने चुन रखी है, वो इसलिए चुन रखी है क्योंकि उसका डायरेक्टर मेरी बात को सुन रहा है, समझ रहा है, उसको पता है वरुण जी किस चीज़ पर रिसर्च करना चाह रही हैं। तो कल को वो आगे जाकर उसके साथ भी तो बैठना है। हमारे भारत देश की सबसे बड़ी कमी क्या है कि हम इनोवेशन ही नहीं करते हैं, जो हमें पढ़ा दिया गया किताबों के अंदर उसी के साथ लगे रहते हैं। तो मैं केवल Vakshi के माध्यम से अपने स्टोर के अंदर ही इनोवेशन करके नई नई चीज़ें आप तक लेकर आने की ओरिजिनल कोशिश नहीं कर रहा। मेरे साथ जो पार्टनर ग्रुप्स हैं उनको भी हम मोटिवेट करते हैं, और नई चीज़ सोचो, क्या हो सकता है बढ़िया, और सोचो। आपको पता है सबसे बड़ी उपलब्धि क्या रही है, आप, आप ये चीज़ समझेंगे, वो चीज़ है, वो आता है ना टूथ कॉन्सेंट्रेट, एक मिनट रुकिए अभी मंगवाता हूँ। तो ये देख रहे हो, ये प्रोडक्ट, ये प्रोडक्ट जो था मार्केट के अंदर पाँच साल से, छः साल से, सात साल से चल रहा था। अब जब चल रहा था तो बिक भी रहा था, लोग यूज़ भी कर रहे थे, हंड्रेड परसेंट ऑर्गेनिक के नाम से बिक रहा था। बात ठीक है भैया, केमिकल नहीं डला हुआ। लेकिन जब हमने इंग्रेडिएंट लिस्ट के ऊपर पूरे अच्छे से रिसर्च करी तो हमें जाके पता चला ना कि इसके अंदर एक नॉन वेज प्रोडक्ट जला हुआ है। तो उनसे बाकायदा इस चीज़ के लिए कहा गया कि भैया इस चीज़ को हटाकर हमें पूरी रिपोर्ट्स आप दीजिए केमिकल टेस्टिंग के साथ में कि भैया इसके अंदर से वो नॉन वेज प्रोडक्ट हटा दिया गया है। पूरे भारत के अंदर Vakshi is the only retailer in India जिसने एक प्रोडक्ट की कंपोजिशन जो है उसको चेंज करवा दिया। इतना प्रभाव है आप लोगों का हमें सपोर्ट करने में। और तब जाके जो है ये हमारे बच्चों को और आपके बच्चों को लिए जी जो है हंड्रेड परसेंट वेजिटेरियन और हंड्रेड परसेंट ऑर्गेनिक प्रोडक्ट की कैटेगरी के अंदर आया। तो कहने का मतलब ये है कि जब आप कोई चीज़ कहते हैं ना, शहद जम गया जी ये नकली होगा, घी जम नहीं रहा इसलिए नकली होगा, आप वो कंसर्न हमारे पास लेकर आएँ, लेकिन उसके ऊपर हमसे फॉलोअप करते रहें कि इसके ऊपर और क्या चीज़ें करी गई है, क्योंकि हम केवल अंधाधुंध चीज़ में आ रही है ये हमें समझ में नहीं आ रही इसलिए बैन कर दो।
हम इस चीज़ के ऊपर बैन कर नहीं सकते। हमारा काम है उसके ऊपर लगातार जांच करना और एग्जैक्ट निकालना। तो अभी लैब के अंदर ये गया हुआ है जहाँ पे फैटी एसिड कंटेंट की जांच होगी और उसके बाद में जो इनके गोपालक है उन तक भी ये संदेश पहुँचाया गया है कि जिन किसानों से ये आ रहा है उसके ऊपर जाकर एक बार चेक करें, चीज़ों को देखें और ये लगातार रिपोर्ट्स चेक होकर उनके साथ में डिस्कशन किया जाएगा कि कहाँ गलती हो रही है, उसको ढंग से देखा जाए। केवल वो गोपालक जो डेलिबरेटली गलत काम करते हुए पकड़ा जाता है या उस चीज़ को स्वीकार करने में कामयाब हो जाता है, उसके प्रोडक्ट्स को बैन किया जाता है। नहीं तो लगातार लोगों के साथ में ये चीज़ कही जाती है और करी जाती है कि भैया कहाँ गलती हो रही है, उसको ढूंढने की हम कोशिश करें और तब सुरक्षित चीज़ें Vakshi आपके तक पहुँचाने की कोशिश करते हैं। तो अब शायद आप समझ पाए होंगे कि घी देसी गाय का लेकर आना इतना जो अब आप सोचो दुनिया भर में पूरे भारत में देसी गाय का घी मिल रहा है इस समय, जहां फोन करोगे वही मिल जाएगा। लेकिन ऐसे कितने लोग हैं जो उसके अंदर होने वाली इनकॉन्ग्रेटी जो है उसके ऊपर इतना सोचें, समझें और उसके ऊपर रिसर्च करें और फिर चीज़ की पड़ताल करने के बाद में निकालने की कोशिश करें। हम वहाँ तक जाकर आपके बच्चों के लिए सुरक्षा लाने की कोशिश करते हैं और मुझे उम्मीद है इसी के लिए आपने Vakshi को चुना है। कोशिश रहेगी कि जितनी सच्चाई हो सके उतनी सच्चाई के साथ में आप तक बेहतरीन चीज़ें हम लाने की प्रयास में लगे रहें। भारत Vande Matram. मातरम जी, क्या हाल चाल है जी?
बढ़िया बढ़िया सर बताइए।
मैं ये कह रहा था यार, ये एक लीटर वाला जो अपना घी है, इसमें ये सिस्टम नहीं समझ में आया।
हम्म
इतनी ठंड में हमारे पास पांच गौशालाओं से घी आते हैं और बढ़िया से बढ़िया आता है, सब जम रहे हैं, तुम्हारे वाला जम भी नहीं पा रहा।
हम्म।
क्या रीजन हो रहा है ये?
आपका और जगह से क्रीम वाला आता है या नहीं?
नहीं, क्रीम वाला तो आता है, लेकिन क्रीम वाला हो चाहे वैदिक बिलोना जो भी है ओरिजिनल क्रीम वाला तो ज्यादा जमता है बल्कि मेरे ख्याल से बिलोना के मुकाबले।
हम्म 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 हम्म।
तो ये अपना जम क्यों नहीं पा रहा? ये अलग से कैसे सेपरेट कैसे हुआ पड़ा है ये?
नहीं नहीं सेपरेट वो वैसे नहीं हुआ उसमें इशू क्या है वो टेम्परेचर का ही मैंने जो लास्ट टाइम बताया था ना एक्चुअली जब गर्म पैक करते हैं तो वो जार में वो टेम्परेचर को ऑब्जर्व करके रखता है।
हाँ।
अब जैसे जब इसको यूज करेंगे मान लीजिए घर में कोई यूज करेगा और फिर वो बार बार खुलेगा बंद होगा ढक्कन डब्बा तो फिर वो बाहर के टेम्परेचर को ऑब्जर्व करेगा फिर वो वैसा हो जाएगा।
हाँ। हम्म।
अभी देखो नीचे ये थोड़ा ट- वैसा होगा जमा जमा सा होगा क्योंकि वो नीचे से टेम्परेचर सतह से उसको कोल्ड ठंडा पकड़ लेता है थोड़ा बहुत लेकिन ऊपर तरफ वो मेल्ट ही रहता है मोस्टली।
नहीं, ये डिफरेंट ये देखो वो चीज मैं समझ रहा हूँ जो नॉर्मली हमने घी के अंदर देखी है कि भाई पीछे बीच में नीचे जमना ऊपर तरल होना, मैं उसकी बात नहीं कर रहा।
हम्म हम्म
मैं ये बात कर रहा हूँ इस समय पे जो हमारा टेम्परेचर चल रहा है, जिस टेम्परेचर के ऊपर अच्छे से अच्छे बिलोना घी जो है वो जमने के तैयार हो गए, आपके वाले घी को दिए के अंदर भी रख रहे हैं ना अगर, तब भी वो ढंग से नहीं जम रहा।
हम्म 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 हम्म
बात समझ रहे हो? मतलब दिया जलाते हैं घर के अंदर हर रोज, वहां पे तो तुरंत वहां पे क्या सरफेस एरिया बढ़ जाता है, तो वो तो इतनी ठंड में वैसे ही जम जाना चाहिए चीजें।
हम्म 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 हम्म, जम जाना चाहिए। हम्म हम्म।
लेकिन ये चीज के अंदर आई है तो ये नहीं समझ में आ रहा। घी आप कह रहे हो कि सारा का सारा ये आप ही के पास बन रहा है ना?
हाँ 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 ये
सब आप ही के आगे प्रोसेस हो रहा है ये सब।
नहीं जो उन- मतलब क्या बोलते हैं मैंने बताया था ना आपको कि हम गौशालाओं से मतलब दूध कलेक्ट करके फिर बनाते हैं।
आपको जो है उसमें जो है रहेगा कोई दिक्कत नहीं है। वो जो है चार सौ रुपये से चार सौ रुपये
हाँ।
तो मतलब कुछ तो कई बार ऐसा भी है जो सेटअप हमने ग्वालों के
और कर देंगे उसमें कोई दिक्कत नहीं है।
जगह अपने पास उतने बड़ा मात्रा में एक बार में नहीं बन पाता है तो हम वहाँ से बना बनाया भी प्रोक्योर करते हैं पर क्वालिटी को लेके कोई ऐसा मतलब वो प्रॉब्लम नहीं।
हाँ। देखो आप समझे नहीं, इसमें क्वालिटी की बात नहीं है। मेरे को लगता है जो बना-बनाया घी आप कहीं से ले रहे हो, कुछ ना कुछ बीच में कहीं न कहीं कुछ दिक्कत है। खाकर तो मैंने देखा है देखो टेस्ट के अंदर अब चीज़ आ रही है, लेकिन अब आज के समय में आप समझ रहे हो कि घी के अंदर जो है वो फ्लेवर भी इस तरीके के आने लग गए कि चीज़ों को पकड़ना बड़ा मुश्किल हो जाएगा।
हम्म। हम्म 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 हम्म
गवालों के अंदर जो आप बना-बनाया ले रहे हो मुझे लग रहा है क्योंकि देखो 6 गौशालाओं से आने वाले घी में और आपके वाले घी में अगर कुछ अंतर कहीं न कहीं दिख रहा है तो कुछ ना कुछ तो है चीज़, बात नहीं समझ रहे हैं?
हम्म।
मैंने हालाँकि खाकर चीज़ समझी।
नहीं देखो मैं इसमें इसमें एक प्रो- ये भी क्लॉ- वो है कि जैसे हमारा जो रहता है जो मोस्टली कांकरेज गायों का रहता है जो हमेशा मतलब अ, लगभग साल में आठ नौ महीने जंगल में ही रहती हैं वो चरती रहती हैं चलती रहती हैं।
हुँ।
तो उसका अगर आप कांकरेज नस्ल का पार्टिकुलर देखोगे तो वो थोड़ा पतला रहता ही है बाकी की कंपेयर में अगर आप वैसे देखोगे तो। तो ये चीज <clears throat> बाकी
अंकल ये इनके घी के अंदर किसी ने ये फीडबैक दिया है कि घी बहुत बढ़िया और रिपीटेड परचेज़ किस हिसाब से हो रही है इनकी? रिपीटेड परचेज़ नहीं आ रही, लोग क्या कह रहे हैं दूसरे वाला मलाई घी ज़्यादा बेटर है? लोग ले रहे हैं रिपीटेड परचेज़ में उनका ले रहे हैं, इनका नहीं ले रहे। गोविंद भैया थोड़ा-सा देखो कहाँ पे किस पैरामीटर में होता है ये मैं नहीं कह सकता, लेकिन 6 महीने के अंदर-अंदर रिव्यू एक चीज़ आती है।
हम्म।
मैं आपको यही बोलूँगा कि घी एक ऐसी चीज़ है जिसके ऊपर बहुत नज़र रखने की आवश्यकता है।
हम्म।
आप एक बार ज़रा पीछे के प्रोसेसेज़ को अपने चेक करो, कहीं न कहीं कुछ न कुछ दिक्कत ना हो रही हो।
हम्म हम्म हम्म।
नॉर्मली हमारा तक का अभी तक का 4-5 साल का एक्सपीरियंस यही बोलता है। मैंने हालाँकि खा के देखा था, मुझे नहीं समझ में आई चीज़ें मतलब कि भई उसमें डिफरेंस हो या कुछ ऐसा हो।
हम्म।
लेकिन अगर कस्टमर अपने आप पकड़ भी लेता है चीज़ों को और उसका फीडबैक भी आता है।
हम्म हम्म
ये एक बहुत बड़ी बात हो जाएगी कि क्योंकि दूसरे वाला जो है वो आपसे हल्का महँगा है 30-40 रुपए और अगर कस्टमर को वो ज़्यादा समझ में आ रहा है, तो फिर ये सोचने वाली बात है कि ऐसा क्या रीज़न हो गया है?
हम्म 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 हम्म
क्योंकि ये खाली ये नहीं है कि तरल-तिता की बात है। एक कस्टमर ने ये कहा है जब तरल ऊपर का मैंने खा लिया, यूज़ कर लिया, जब नीचे का यूज़ करने लगा तो मेरे को दोनों के अंदर डिफरेंस बहुत लगा।
हम्म
भई जब मैंने ऊपर वाला तरल है, जब नीचे वाले को भी मैं अगर पिघालूँगा या मैं थोड़ा-सा मेल्ट करूँगा तो चीज़ तो वही आनी चाहिए ना।
हम्म हम्म
लेकिन उसने कहा दोनों के अंदर मुझे डिफरेंस भी महसूस हुआ।
हम्म
मेरे को लगता है कहीं से थोड़ा-सा एक बार पीछे क्वालिटी कंट्रोल को और ज़्यादा हाँ।
हम्म, अच्छा। कोई नहीं मैं एक बार क्रॉस चेक करके आपको अपडेट करता हूँ दोबारा से।
निगरानी से इसको चेक करो क्योंकि ब ब घी असली चीज़ बनाती है ब्रांड को, किसी को अगर वो नहीं हो फिर वो बाकी ब्रांड के ऊपर दूसरी चीज़ के ऊपर भी दिक्कत आती है।
हम्म हम्म नहीं मैं मैं समझ सकता हूँ आपकी बात सर।
ज़रा एक बार देखिए आप इसको, है ना?
कोई इशू नहीं है मैं वापस से चेक करके आपको अपडेट करता हूँ।
और बात क्या होती है मैं आपको एक और बात बताऊँ, एक प्रोडक्ट्स के अंदर जो हमने गुड वैल्यू अपनी अर्न करी है, रेपुटेशन अर्न करी है, वो दूसरे प्रोडक्ट के दूसरे पर्टिकुलर हमारे एसकेयू पे ऑटोमैटिकली ट्रांसफर होती है। मैं बहुत बार प्रोड्यूसर से ये बात भी करता हूँ, अब आपकी नीम की ये है, जो आपकी मरहम है, वो अच्छा परफ़ॉर्म करती है ना, तो वो घी के ऊपर अपने आप सेल बढ़ाती है।
बिल्कुल हम्म। हम्म हम्म
और अगर कोई चीज़ एक कम होती है तो कस्टमर फिर उस चीज़ की दूसरे वाले चीज़ को भी मना कर देता है, उसको हम कन्विंस नहीं कर पाएँगे फिर, ये बात होती है।
हम्म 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 हम्म, मैं समझ गया आपकी बात।
तो थोड़ा-सा आप ये घी घी एक ऐसी चीज़ है जो बिल्कुल टर्न अराउंड खेलती है भाई साहब, है ना?
तो हाँ।
तो तो ज़रा देखो इसको एक बार अच्छे से, ठीक है?
हम्म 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 हम्म, हाँ दूसरा आप कौन सा बता रहे हैं जो हमसे तीस चालीस रुपये महंगा कौन सा ब्रांड का है वो?
नहीं, मेरे यहाँ तो मैंने बताया ना मेरे यहाँ 6 गौशालाएँ हैं, मलाई घी जो है एक आपका चलता है, एक दूसरी गौशाला का चलता है मेरे यहाँ और उस गौशाला का 3 साल से चल रहा है।
अच्छा। हम्म हम्म। अच्छा अच्छा जी जी जी।
लेकिन मुझे तो अलग-अलग गौशालाओं को एक्सपोज़र देना है ना, तो इसलिए मैंने आपका घी भी साथ में शुरू किया हुआ है।
हम्म हम्म हम्म। हम्म। हम्म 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 हम्म, हम्म।
लेकिन हाँ।
कोई इशू नहीं सर आ, मैं एक बार ही पूरा क्रॉस चेक करके और क्रॉस वेरीफाई करके।
तो और सबसे बड़ी बात बता दूँ, घी जा रहा है पूरे इंडिया में, ऐसा नहीं है किसी एक लगे जगह पे जा रहा है।
हाँ। हाँ हाँ मैं समझ सकता हूँ बिल्कुल जी।
तो अगर आप मेहनत करोगे, चीज़ के अंदर वो करोगे, ऐसा नहीं है क्योंकि लोगों ने असली बेहतरीन घी को इत इतना परखा हुआ है। ऐसा नहीं है इतनी दूर-दूर से लोग बेचारे घी का ऑर्डर दे रहे हैं, उन्होंने उन चीज़ों को भी तो परख के करा ही है ना।
हम्म हम्म।
एक बार ज़रा देखो पीछे कहाँ कमी या क्या चीज़ हो रही है, ठीक है?
हम्म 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 हम्म। कोई दिक्कत नहीं है मैं पूरा क्रॉस वेरीफाई करके आपको अपडेट करता हूँ है ना?
चलो। ठीक है, ठीक है, ओके।
हम्म ओके। सर नमस्ते Vande Matram. सर आपने वो घी के रिगार्डिंग जो क्वेश्चन पूछा था कि आ, मतलब इस सर्दी में भी जमा हुआ क्यों नहीं है वो करके और बैक एंड पे मुझे चीज़ें चेक करने के लिए बोला था। तो मैंने पूरा प्रोसेस को दोबारा से री वेरीफाई कर लिया है जहां हम बाहर से भी बना बनाया प्रोक्योर करते हैं उनका भी सारी चीज़ें देख ली हैं और किसी में भी कहीं पे भी कोई भी फॉल्ट नहीं है। सारी चीज़ें एकदम परफेक्टली जैसे हमारे स्टैंडर्ड में होनी चाहिए वैसी ही हैं। तो कोई ऐसा इशू नहीं है। बस मैंने आ, उसको और भी जो मतलब हमें पहले से भी पता था फिर हमने और भी आ, उन लोगों से भी पूछा और बाकी जो और लोग भी घी के एक्सपर्ट हैं उनसे भी जानने की कोशिश की। तो हर जगह से यही पता चला कि जो घी जिस पार्टिकुलर टेम्परेचर में बनाया जाता है वो उसको ऑब्जर्व करके रखने की कोशिश करता है और इसी वजह से आ, वो उसी फॉर्म को पकड़ के रखता है। तो ये जो लास्ट जो बैचेस में अभी आप तक को गए हैं अभी तक वो जो घी है वो सितंबर अक्टूबर का बना हुआ है और सितंबर अक्टूबर में ठीक ठाक गर्मी थी अच्छी गर्मी थी। इवन राजस्थान के उस पार्ट में जहाँ से हम दूध घी लेते हैं तो वहाँ तो और भी ज़्यादा गर्मी थी। तो इस वजह से वो उस मॉइस्चर को पकड़ के रखने की कोशिश करता है और इस वजह से वो मतलब मेल्ट फॉर्म में सेमी मेल्ट फॉर्म में ऐसा रहता है। अभी जो नेक्स्ट बैच आ रहा है अब जो आएगा आपको आप देखिए पूरा जमा हुआ मिलेगा आपको क्योंकि वो अभी का बना हुआ है सर्दी का बना हुआ है। बस यही दिक्कत है बाकी प्योरिटी के लिए क्वालिटी के लिए और मतलब उसके लिए आप बिल्कुल श्योर रहें हंड्रेड परसेंट निश्चिंत रहें आपको क्वालिटी में श्योर और प्योरिटी में कभी भी कोई भी इशू नहीं आएगा। Thank you.
गोविंद भैया, इस चीज़ के लिए परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। देखो, मेरे यहाँ पे दो गोपालक थे, उसके ऊपर लगातार हम भी अपनी तरफ से चेकिंग कर रहे हैं। अभी टेस्टिंग के लिए गए, वहाँ से टेस्ट रिपोर्ट भी अपने पास में आएगी, तो निश्चिंत रहिए। एक गोपालक ने कहा है कि बिल्कुल प्योर है आपका घी, एक ने कहा है कि नहीं, कुछ हो सकता है मामला। तो आपको कोई ज़बरदस्ती वो मतलब मेरा ये कहने का मतलब है, आप पीछे बस अपने प्रोसेस के ऊपर कॉन्फिडेंस रखिए। जो चीज़ जैसी है, हम आपके ब्रांड को प्रॉपर तरीके से लोगों को वैसे ही आगे प्रमोट करके उसको मार्केट भी देंगे। हमारे लिए नई चीज़ थी, हम लोगों को यही चीज़ समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि देखने के अंदर, रूप के अंदर नहीं जाना, विश्वास रखो पीछे से ही है। तो टेस्ट रिपोर्ट हमारे पास में आ जाएगी तीन चार दिन के बाद में, मैं बल्कि लैब में भी जाऊंगा और अगर घी पास करता है तो बाकायदा आपके ब्रांड के साथ में हम लोगों को बताएंगे कि देखिए ये चीज़ है और ये चीज़ हमने टेस्टिंग से पास करी है और ये ब्रांड बिल्कुल टेस्ट को पास करके गए। तो बहुत बहुत धन्यवाद, आप बिल्कुल पीछे से प्रोसीजर को पकड़ के रखिए और मैं व्यक्तिगत रूप से जो है उसको बिल्कुल अच्छे से प्रमोट करूंगा। तो दो गोपालक हमने बुलाए थे, एक ने तो कहा कि बिल्कुल ठीक है आपका घी, एक ने कहा कि नहीं थोड़ा सा मेरे को द्वंद लग रहा है तो उसकी चेकिंग के लिए जा रहा है। जैसे भी रिपोर्ट रहेगी हम पहले आप ही के साथ साझा करेंगे, चिंता ना करिए।